हाँ, नमस्कार। पुण्यश्लोक अहिल्यादेवी होळकर सोलापुर विश्वविद्यालय सोलापुर भाषा एवं वांग्मय संकुल हिंदी विभाग। मैं हिंदी विभाग में सहायक प्राध्यापक पद पर कार्य करता हूँ और आज हम चर्चा करेंगे भाषा की विशेषताओं को लेकर। भाषा मनुष्य को दी हुई ईश्वर के द्वारा सबसे बड़ी देन कही जा सकती है, क्योंकि अन्य प्राणियों से मनुष्य को अलग करने का काम जो है भाषा करती है। तो आज हम उसी भाषा की विशेषताओं को लेकर चर्चा करने वाले हैं। भाषा की विशेषता अगर देखी जाए तो इस प्रकार विशेषता बता सकते हैं, जैसे कि भाषा सर्वोत्तम ज्योति है, अर्थात मनुष्य को जो यह विश्व का पूरा ज्ञान भंडार खुला होता है तो वह भाषा के कारण ही होता है। व्यक्ति के पास जितनी सारी भाषा है उतना उसका जो तत्वज्ञान है उसकी जानकारी जो है उसके माध्यम से वो प्राप्त करता है। इसलिए मनुष्य को भाषा एक दिशा दर्शन का काम करती है, एक ज्योति का काम करती है। भाषा समाज को एक सूत्र में बांधती है। कोई भी भाषा जब एक व्यक्ति उस भाषा में बात करता है और उसके सामने वाला व्यक्ति अगर दूसरे भाषिक व्यक्ति है तो जो है उन दोनों के बीच जो है विचारों का संप्रेषण है, आदान प्रदान है, वो नहीं हो पाएगा। किंतु अगर वह सामने वाला व्यक्ति या जो परिवेश है वह अगर एक भाषिक लोगों का है तो उन सब में एक सूत्रता होती है। हम देखते हैं कि जो महाभारत में विभिन्न जो राज्य है उसके अंतर्गत राज्य के अनुसार जो है भाषा है, जैसे कि महाराष्ट्र की मराठी, तो मराठी बोलने वाले लोग जो है उनको जो है भाषा के माध्यम से जो है एक सूत्र में पिरोने का काम जो है यह भाषा करती है। इसलिए भाषा समाज को एक सूत्र में बांधने का काम भी करती है। भाषा अब अर्जित संपत्ति है। तो देखिए कि भाषा को जो है सीखना पड़ता है। जब छोटा बच्चा होता है तो वह जो है उसे किसी भाषा का ज्ञान नहीं होता, किंतु जैसे जैसे बड़ा होता है तो पहले अपने परिवार के सदस्य, माता पिता हो या अन्य परिवार के जो सदस्य है, साथ ही जिस परिवेश में जहाँ पर वो रहता है वहाँ के लोग जो भाषा बोलते हैं उनसे वो धीरे धीरे भाषा सीखता चला जाता है। इसलिए भाषा जो है अर्जित संपत्ति है। भाषा पैतृक संपत्ति नहीं है। जैसे कि हम देखते हैं कि कोई संपत्ति है तो वह आपके पिता, आपके दादा की आपको पिता को, आपके पिता की आपको इस तरह से और आपकी आपके बेटे को इस तरह से जो है एक संपत्ति जो है एक परिवार का सदस्य दूसरे जो पीढ़ी को जो है देता चला जाता है। किंतु भाषा का ऐसा नहीं होता है, बल्कि उसे अर्जित करना पड़ता है, उसे ग्रहण करना पड़ता है। हो सकता है कि आपके पिताजी को एक भाषा आती है, आपके आप जो है उनसे अधिक भाषा बोलते हो तो यह जो है ये पैतृक संपत्ति नहीं है, बल्कि आप स्वयं जो है उसने आपने जो है उसे अर्जित किया है, इसलिए भाषा पैतृक संपत्ति नहीं है। भाषा सर्वशक्ति संपन्न है। ऐसा कहा जाता है कि जिसके पास भाषा हो वह व्यक्ति विश्व का पूरा ज्ञान जो है वो प्राप्त कर सकता है उस भाषा के माध्यम से। मान लीजिएगा कि आप अंग्रेजी भाषा के अच्छे जानकार हैं तो अंग्रेजी भाषा में जितना भी तत्वज्ञान है, जितना भी साहित्य है, जितना भी विज्ञान की जो कि कुछ किताबें हैं, तो उनका अध्ययन करके आप जो है ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए भाषा जो है सर्वशक्ति संपन्न है। भाषा मनुष्य के के लिए जो है एक तरह से शक्ति प्रदान करने का काम करती हुई दिखाई देती है। अब भाषा सर्वव्यापक है। भाषा की बारे में अगर चर्चा करें तो भाषा जो है सर्वव्यापक है, अर्थात मान लीजिए कि मराठी जो है वो महाराष्ट्र की भाषा है, तो यहाँ पर आपको जो है सभी तरफ जो है मराठी भाषा बोलने वाले लोग दिखाई देंगे। अर्थात उसकी व्यापकता जो है वो ऐसा नहीं है कि यहाँ पर जो है अधिक मराठी बोलने वाले लोग हैं और यहाँ पर कम, इस तरह से नहीं, बल्कि उसकी व्यापकता जो है उस जिस परिवेश में या जहाँ की प्रदेश में बोली जाती है वहाँ पर वो सर्वव्यापक रूप में जो है व्याप्त रहती है। भाषा विराट और विश्वकर्मा है। ऐसा कहा जाता है कि भाषा का स्वरूप जो है एक विराट स्वरूप है, क्योंकि जितना आप उसके तह तक चले जाएंगे उतना सूक्ष्मता से जो है ज्ञान उस भाषा में मिलेगा। वो व्याकरणिक दृष्टि से हो, साहित्य की दृष्टि से हो या ज्ञान की दृष्टि से हो, वह जो है इसलिए भाषा को विराट या विश्वकर्मा भी कहा जाता है। भाषा का प्रभाव अछिन्न है, अर्थात अविच्छिन्न है, अर्थात वह जो है कहीं पर भी उसका प्रभाव जो है खंडित नहीं होता, बल्कि वह जो है निरंतर, जैसे कि आप संस्कृत को देख लीजिए, प्राचीन काल से लेकर आज तक जो है संस्कृत का जो विकास हमें दिखाई देता है, उसी तरह से मराठी, हिंदी, गुजराती, इनकी जो है प्राचीन काल से आज तक जो है इस तरह से मतलब परंपरा जो है कहीं पर भी खंडित होती हुई नहीं दिखाई देती, बल्कि वह प्रभाव के रूप में जिस प्रकार नदी का प्रवाह होता है उसी तरह से भाषा जो है वह प्रभाव के रूप में आगे चलती हुई दिखाई देती है। भाषा परंपरागत वस्तु है, अर्थात भाषा जो है मतलब समय के साथ साथ परिवर्तन तो होता है, किंतु वह जो है परंपरा से चली आई हुई दिखाई देती है। जैसे कि आप प्राचीन मराठी देखिए और आज की वर्तमान मराठी देखिए, भले ही उसमें शाब्दिक दृष्टि से थोड़ा बहुत जो परिवर्तन है मतलब भूमंडलीकरण के समय के साथ साथ बदलता हुआ तो दिखाई देता है, किंतु यह परंपरा जो है निरंतर आगे मतलब चलती रहती है, इसलिए भाषा परंपरागत वस्तु है। अगली विशेषता है भाषा सामाजिक वस्तु है, अर्थात भाषा का विकास जो है उस समाज में ही होता है।
अगर भाषा समाज के द्वारा उपयोग में नहीं लाई जाती तो वह जो है मृतप्राय होती है। हम देखते हैं कि पहले कहा जाता था कि संस्कृत भाषा जो है वो बोलचाल की भाषा थी, किंतु समय के साथ साथ जो है लोगों ने जो है संस्कृत छोड़कर जो है अन्य आधुनिक भाषा में बातचीत करना शुरू किया और धीरे धीरे जो है संस्कृत बोली भाषा से जो है केवल तत्वज्ञान या ज्ञान की भाषा के रूप में ही स्थित रही। इसलिए भाषा सामाजिक वस्तु है। हम उसका जितना उपयोग करेंगे उतना वह जो है विकसित होती हुई दिखाई देती है। भाषा मानव की अक्षय निधि है, अर्थात ऐसा नहीं है कि वो कभी समाप्त होती है। आप जितना ज्ञान दूसरों को देंगे उतनी ही भाषा जो है विकसित होती चली जाती है। इसलिए ये कोई समाप्त होने वाली वस्तु नहीं है, बल्कि आप जितना उसका उपयोग करेंगे, जितना उससे ज्ञान प्राप्त करेंगे और दूसरों को ज्ञान देते रहेंगे, उतना जो है वो भाषा का भंडार जो है आपका बढ़ जाता है। इसलिए भाषा मानव को दी हुई एक अक्षय निधि है, ऐसा एक विशेषता हम बता सकते हैं। भाषा भाव संप्रेषण का संप्रेषण का साधन है। मनुष्य के मन के जो भाव होते हैं उसको एक व्यक्ति के भाव जो है दूसरे व्यक्ति तक, एक व्यक्ति के भाव पूरे समाज तक या पूरे तबके तक पहुंचाने के लिए जो है भाषा महत्वपूर्ण माध्यम है। अर्थात संप्रेषण का अगर प्रभावी माध्यम किसे कहा जाता है तो भाषा को कहा जाता है, क्योंकि अन्य प्राणियों से अधिक मनुष्य ने जो विकास किया है उसके पीछे कारण है कि उसके पास भाषा जैसा संप्रेषण का साधन है। बल्कि बाकी प्राणियों में वो अपने आवाज़ों के माध्यम से जो है एक दूसरे को जो है बताते रहते हैं, किंतु मनुष्य के पास जो है वाग इंद्रिय है और जिसके बदौलत वो जो है बोलता है और बोलने के कारण जो है अपने विचार दूसरों तक पहुंचाता है। इसलिए भाषा भाव संप्रेषण का महत्वपूर्ण साधन। भाषा अनुकरण से प्राप्त होती है। अब कोई भी व्यक्ति देखिए जब छोटा होता है या उसकी जो सीमा होती है भाषा की जानने की वो कम होती है, किंतु धीरे धीरे वो जिस प्रकार परिवार का, समाज का हिस्सा बनता चला जाता है तो वह जो है उसकी भाषा निरंतर जो है विकसित होती हुई दिखाई देती है। तो यह कहाँ से सीखता है व्यक्ति? तो अनुकरण से सीखता है। सबसे पहले माता पिता का अनुकरण करता है, बाद में जब वो स्कूल में चला जाता है तो वहाँ पर अपने गुरुजनों का अनुकरण करता है और समाज में रहते हुए जो है वहाँ से वो धीरे धीरे जो है भाषा अनुकरण के माध्यम से जो है विकसित करता हुआ दिखाई देता है। अब भाषा परिवर्तनशील है। भाषा जो है यह भले ही प्राचीन काल से आज तक हम अगर भाषा के विकास के संदर्भ में अगर देखते हैं या वहाँ के उसके साहित्य के संदर्भ में देखते हैं तो हम निश्चित यह पा सकते हैं कि भाषा परिवर्तनशील है, क्योंकि प्राचीन हिंदी और आज वर्तमान समय में बोली जाने वाली हिंदी में कई तरह से हमें अंतर दिखाई देता है, क्योंकि आज भूमंडलीकरण के युग में जो है मनुष्य एक दूसरे से अधिक संपर्क में आ रहा है और इसके कारण जो है विभिन्न भाषाओं के शब्द जो है वो ग्रहण कर रहा है। इसीलिए भाषा का समय के साथ साथ जो है परिवर्तन होता हुआ हम दिखाई देता है, इसलिए भाषा परिवर्तनशील है। प्रत्येक भाषा की एक संरचना होती है और वो अलग पृथक होती है। जैसे कि हर भाषा का मतलब ध्वनि, रूप, वाक्य या प्रवृत्ति, तो यह जो है साथ ही उसके लेखन के संदर्भ में कर्ता, कर्म और क्रिया, इसमें भी जो है अलग हर भाषा की अपनी अपनी अलग एक विशेषता होती है, उसका एक स्ट्रक्चर होता है और उसके अनुरूप जो है वह लिखी जाती है, वह बोली जाती है। भाषा कठिनता से सरलता की ओर जाती है। मनुष्य का स्वभाव ही रहा है कि मनुष्य ने जो कठिन है, अर्थात हम जब किसी शब्द का उच्चारण करते हैं और वो उच्चारण करते समय अगर वह शब्द बोलने में अगर कठिनाई महसूस होती है तो वो व्यक्ति जो है धीरे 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 उसे सरलता की ओर लेकर चला जाता है। इसीलिए कठिन शब्दों को सरलता की ओर लेकर जाना और इस सरलता के कारण ही वो जो है व्यापक रूप में जो है वो प्रसारित होती है, प्रचारित होती है। इसलिए भाषा कठिनता से सरलता की ओर जाती हुई हमें दिखाई देती है। इस तरह से कुल भाषा के विशेषता के संदर्भ में अगर देखा जाए तो हम कह सकते हैं कि भाषा जो है यह मनुष्य के लिए जो है सबसे बड़ी देन कही जा सकती है और जिसके माध्यम से व्यक्ति जो है अपने विचार बड़ी प्रभाविता से रखता है। आज हमने भाषा की विशेषता के संदर्भ में जो है चर्चा की। धन्यवाद।